हेलो फ्रेंड्स रादे रादे कैसे हैं आप स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल और गैनिक गार्डन बाई सुनिता में आज मैं आज एक ऐसे पोधी के बारे में बताते हूं जो और गुणियों से भरपूर है और पत्थी के लिए तो रामबान है बाकी इसको कई न से जिन्थि मैं भी इसको रखा जाता है और यह भूत ही आसानी से ग्रो हो जाता है च्स सब्सड़ी बात को यह कर सकते हैं इसके एक सवी पत्ते से भी आप शॉक्ड़पत्ह before पैदा कर सकते हैं तो इसको लगानी की ना आदे हैं वासी अम्य बात हैं मैं दिखाते हूं ज्यादा घना है आराम से आप इसको लगा सकते हैं और अपने बगीचे में सबसे बड़ी बात तो है कि इसमें उस्धिय गुण है यह है और गिनेरी भी इसको ना तो ज्यादे पानी की ज़ूर्थ है ना किसी खात की है यह बहुत आराम से ग्रोह जाता है और खूब सरत हलका से किसी के जैसे कच्छे नखून तर गया यह पैर में हलका से दर्द है हाथ में कहीं भी तो आप इसको हलका से सिकाई करके तब बांच सकते हैं बहुत जल्दे आराम मिलता है वह पत्थर के लिए तो खाली पेट इसको चबा लिजेगा तो आट-दस दिन में ही काफी आराम मिल जाता है तो हैना गुणों से भरपूर और बहुत सारी गुण है मेरे को तो इतनी नोलिज नहीं जादा मेरे को नोलिज है मैं आपको बता देती हूं इसलिए बस यह इतना खूश्रूसर पोधा है अगर आपको इसकी पत्ति भी मिले तो आप आराम से वह बिला सक सिंपल मिट्टी में इसको रख सकते हैं तो उससे अकड़ पोधे निकलाएंगे कैसी लगी मेरे छोटी से चानकरी अच्छी ही लगी होगी अच्छी लगी है तो कि पर शेयर और लाइक करिए को चैनल को आगे बढ़ाते रहिएगा रादे रादे जैसरी कृष्णा बहुत च्छोटी च्छोटी से में वीडियो आपको बता दिखाती हूं लंबा करने से यह है कि बोरत हो जाती है बस फिर किसी वीडियो के साथ मिलते हूं रादे रादे जैसरी कृष्णा बहुत